Hello guys, welcome back to my youtube channel study with SAVI. आज हम पढ़ने वाले हैं सर्वनाम। इससे पहले मैंने आपको संज्ञा पढ़ा दी है, जिसको भी संज्ञा का टॉपिक पढ़ना है वो मेरे चैनल पे जाके संज्ञा का टॉपिक पढ़ सकता है। तो आइए देखते हैं सर्वनाम क्या होता है। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं सर्वनाम उस विकारी शब्द को कहते हैं जो पूर्वापर संबंध से किसी भी संज्ञा के बदले आता है। सरल शब्दों में कह सकते हैं सर्व यानी कि सब, नामों अर्थात संज्ञाओं के बदले जो शब्द आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। इस प्रकार संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तू, वह, आप, कोई, यह, ये, वे, हम, तुम, कुछ, कौन, क्या, जो, सो, उसका आदि सर्वनाम शब्द हैं। अन्य सर्वनाम शब्द भी इन्हीं शब्दों से बने हैं जो लिंग, वचन, कारक की दृष्टि से अपना रूप बदलते हैं। जैसे राधा नृत्य करती है, राधा का गाना भी अच्छा होता है, राधा गरीबों की मदद करती है। अगला देखिए, राधा नृत्य करती है, उसका गाना भी अच्छा होता है, वह गरीबों की मदद करती है। यहाँ पर उसका और वह जो शब्द है वो राधा के लिए प्रयोग हुआ है, क्योंकि जो सर्वनाम शब्द होते हैं वो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। यहाँ पे आपका अपना हो जाएगा, यह का इस या इसका हो जाएगा, वह का उस और उसका हो जाएगा। अन्य उदाहरण है, सुभाष एक विद्यार्थी है, वह रोज स्कूल जाता है। यहाँ पर जो वह है वह सुभाष के लिए प्रयोग किया गया है। अगला है सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम यानी कि पर्सनल pronoun, दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम यानी कि डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun, तीसरा है अनिश्चयवाचक सर्वनाम यानी कि इंडेफिनिट pronoun, चौथा है संबंधवाचक सर्वनाम रिलेटिव pronoun, पांचवा हो जाएगा प्रश्नवाचक सर्वनाम इंट्रोगेटिव pronoun, छठवां है निजवाचक सर्वनाम रिफ्लेक्सिव pronoun. तो पहला है जो वो पुरुषवाचक सर्वनाम है। जिन सर्वनाम शब्दों से व्यक्ति का बोध होता है उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। दूसरे शब्दों में बोलने वाले, सुनने वाले तथा जिसके विषय में बात होती है उनके लिए प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं, जैसे पहला है उत्तम पुरुष, दूसरा है मध्यम पुरुष, तीसरा है अन्य पुरुष। तो पहला उत्तम पुरुष यानी कि फर्स्ट पर्सन, जिन सर्वनामों का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए करता है उन्हें उत्तम पुरुषवाचक कहते हैं। जैसे मैं, हमारा, हम, मुझको, हमारी, मैंने, मेरा, मुझे आदि। उदाहरण दिए हैं, मैं स्कूल जाऊंगा, हम मतदान नहीं करेंगे, यह कविता मैंने लिखी। यहाँ पे मैं, हम और यह जो वर्ड है वो उत्तम पुरुष के लिए प्रयोग हुआ है।
दूसरा है मध्यम पुरुष यानी कि सेकंड पर्सन। जिन सर्वनामों का प्रयोग सुनने वाले के लिए किया जाता है उन्हें मध्यम पुरुष कहते हैं, जैसे तू, तुम, तुम्हें, आप, तुम्हारी, तुमने, आपने आदि। उदाहरण दिए हैं, तुमने गृह कार्य नहीं किया है या फिर तुम सो जाओ। यहाँ पे तुमने और जो तुम है वर्ड है वो मध्यम पुरुषवाचक के लिए प्रयोग हुआ है। तीसरा है अन्य पुरुषवाचक यानी कि थर्ड पर्सन। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किसी अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है जैसे उन्हें अन्य पुरुषवाचक कहते हैं, जैसे वे, यह, वह, इनका, इन्हें, उसे, उन्होंने, इनसे, उनसे आदि। उदाहरण दिए हुए, वे मैच नहीं खेलेंगे या फिर उन्होंने कमर कस ली है। यहाँ पर वे है और जो उन्होंने शब्द है वो अन्य पुरुषवाचक है। दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम। यहाँ पे परिभाषा दी हुई है, सर्वनाम के जिस रूप से हमें किसी बात या वस्तु का निश्चित रूप से बोध होता है उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। दूसरे शब्दों में जिस सर्वनाम से वक्ता के पास या दूर की किसी वस्तु के निश्चय का बोध होता है उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। सरल शब्दों में कह सकते हैं, जो सर्वनाम निश्चयपूर्वक किसी वस्तु या व्यक्ति का बोध कराए उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह, ये, वे आदि। वाक्यों में इनका प्रयोग देखिए, तनुज का छोटा भाई आया है, वह बहुत समझदार है। किशोर बाजार गया था, वह लौट आया। यहाँ पर यह और वह जो है वो तनुज और किशोर के लिए प्रयोग हुआ है। अगला है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना हो उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। दूसरे शब्दों में जो सर्वनाम किसी व्यक्ति या वस्तु या व्यक्ति की ओर ऐसे संकेत करे कि उनकी स्थिति अनिश्चित या अस्पष्ट रहे उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कोई, कुछ, किसी आदि। अगला है संबंधवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का दूसरे सर्वनाम शब्दों से संबंध ज्ञात हो तथा जो शब्द दो वाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। दूसरे शब्दों में जो सर्वनाम वाक्य में प्रयुक्त किसी अन्य सर्वनाम से संबंधित हो उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जो, जिसकी, सो, जिसने, जैसा, वैसा आदि। वाक्य दिया है जैसा करोगे वैसा भरोगे। अगला है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द सवाल पूछने के लिए प्रयुक्त होते हैं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। सरल शब्दों में प्रश्न करने के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कौन, क्या, किसने आदि। वाक्यों में इनका प्रयोग टोकरी में क्या रखा है।
अगला है निजवाचक सर्वनाम। निज का अर्थ होता है अपना और वाचक का अर्थ होता है बोध। ज्ञान कराने वाले अर्थात निजवाचक का अर्थ हुआ अपनेपन का बोध कराना। इस प्रकार जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ अपनेपन का ज्ञान कराने के लिए किया जाए उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे अपने आप, निजी, खुद आदि। आप शब्द का प्रयोग पुरुषवाचक तथा निजवाचक सर्वनाम दोनों में होता है। उदाहरण, आप कल दफ्तर नहीं गए थे, मध्यम पुरुष। आप मेरे पिताश्री बसंत सिंह हैं, यहाँ पर अन्य पुरुष हो जाएगा। तो गाइज़ हमारा टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है। Thank you for watching. फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.